जनरली दो तरह के आई साइट इश्यूज होते हैं, Myopia और Hypermetropia. कंफ्यूजन होता है कि कौन सा क्या है, तो कैसे इसको याद रखें। सबसे पहले देखते हैं Hypermetropia को। Hypermetropia का मतलब है फार साइटेडनेस, यानी कि दूर की चीज़ें दिखती है। फार साइटेड मतलब आप दूर की चीज़ें देख सकते हैं, नज़दीक की चीज़ें नहीं देख सकते हैं। तो अब फार साइटेडनेस दूर मतलब लॉन्ग डिस्टेंस है, और Hypermetropia भी एक बड़ा वर्ड है, तो बस इसके वर्ड में ही इसका मीनिंग छिपा हुआ है। Hypermetropia बड़ा वर्ड है, यानी कि लंबा वर्ड है, यानी कि आप दूर देख सकते हैं, नज़दीक की चीज़ें नहीं देख सकते हैं। ऐसा क्यों होता है? ये है नॉर्मल आई जिसमें रेटिना पे आपका फोकस हो रहा है, ये आपका नियर पॉइंट है और रेटिना पे फोकस हो रहा है। फार साइटेडनेस में क्या होता है कि रेटिना के पीछे इमेज बन रही है। इसको करेक्ट करने के लिए करेक्टिव लेंसेज का यूज़ किया जाता है और ये Lens है कन्वेक्स Lens. इसमें अगर आपका पावर आएगा तो उसके आगे पॉजिटिव साइन लगा हुआ होगा। दूर की चीज़ें आपको दिखती हैं, नज़दीक की नहीं दिखती हैं, और Trick इसके वर्ड में ही है। ये हो गया Hypermetropia. Myopia चूँकि छोटा वर्ड है और इसका मीनिंग होता है नियर साइटेडनेस, यानी कि नज़दीक की चीज़ें आपको दिखेंगी, जो पास से दिखेंगी, यानी कि कम डिस्टेंस पे जो चीज़ें हैं वो दिखेंगी। तो वर्ड छोटा है यहाँ पे Myopia, इसका मतलब है नियर साइटेडनेस, नज़दीक की चीज़ें दिखेंगी, दूर की चीज़ें जितनी दूर होती जाएंगी वो ब्लरी होती जाएंगी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि रेटिना के आगे इमेज फॉर्म होता है, तो ऑब्जेक्ट जितना दूर में होता जाता है वो ब्लरी होता जाता है। नॉर्मल आई का फार पॉइंट देख सकते हैं। मायोपिक आई में क्या होता है कि ब्लरी होता जाता है। करेक्शन के लिए कनकेव Lens यूज़ किया जाता है और पावर में आपका माइनस यानी कि नेगेटिव साइन रहेगा। तो है ये Myopia के लिए करेक्शन कनकेव Lens, मीनिंग है नियर साइटेडनेस। तो बहुत ही आसान सा Trick है। बड़ा वर्ड यानी कि दूर दिखता है, छोटा वर्ड यानी कि नज़दीक दिखता है। ऐसे ही Tricks के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.